Hello everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करने वाला हूं जो कि उत्तर प्रदेश की नीट यूजी की काउंसलिंग से रिलेटेड है। तो यूपी में जो स्टेट काउंसलिंग हुई थी नीट यूजी की, तो उसके रिगार्डिंग 18 जनवरी 2023 को एक नोटिस पब्लिश हुआ था। बेसिकली ये जब वेबसाइट पे पब्लिश हुआ था तो ये ओपन नहीं हो रहा था, तो मैंने इसको कल ही ओपन करा था, ठीक है। तो ये जो नोटिस है ये उन सभी कैंडिडेट्स के लिए है जिनकी सिक्योरिटी फीस उनको रिटर्न होनी थी, ठीक है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को प्लीज पूरा एंड तक देखना, क्योंकि सिक्योरिटी फीस जो आपको वापस होनी है काफी बड़ा अमाउंट है सभी के लिए। तो ये अगर आप जो भी इसमें इंफॉर्मेशन दी गई है अगर आप उसको फॉलो नहीं करते तो आपकी जो सिक्योरिटी फीस है वो शायद आपको वापस ना मिले, ठीक है। तो सभी इन्फॉर्मेशन आप अच्छे से समझ लेना, और जो आपके बैचमेट्स हैं जिसके जिन जिसके बारे में आपको पता है कि उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया था तो उनको भी वीडियो का लिंक शेयर कर सकते हो, ठीक है। तो ये हिंदी में लिखा है, मैं इसका जो नेक्स्ट इंग्लिश वाला है इस, इस इसमें से आपको इन्फॉर्मेशन बता देता हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हो 18 जैन 2023 का नोटिस है। Important information regarding the security refund of unallotted candidates, यानी कि जिन कैंडिडेट्स को सीट अलॉट नहीं हुई थी और उन्होंने जो है पार्टिसिपेट करा था काउंसलिंग में, सिक्योरिटी फीस पे करी थी, तो उनको जो रिफंड होनी है सिक्योरिटी फीस वो कैसे होनी है, उसका क्या क्या प्रोसेस है, उसके बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है, ठीक है। तो ये लिखा है कि under the academic section 2022-23 all the counselling of UP NEET UG 2022 has ended and the security money deposited by the unallocated candidates who have not received allotment on any seat is to be returned, ठीक है। तो यूपी नीट की जो काउंसलिंग है वो खत्म हो चुकी है, सभी राउंड्स कंप्लीट यहाँ पर हो चुके हैं, और ऐसे जो कैंडिडेट्स हैं जिनको कोई भी सीट अलॉट नहीं हुई थी, जिनको कोई भी सीट का अलॉटमेंट नहीं दिया गया था, उनकी जो सिक्योरिटी फीस है वो उनको वापस की जानी है। It has come to the notice of the office that for participating in the counseling of UP NEET UG 2022, some candidate security money has been paid from the account of cyber cafe, counselor or any other person. ठीक है। तो इनके डिपार्टमेंट को ऐसी बात ये पता चली है कि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स थे जिन्होंने काउंसलिंग की जो फीस है वो खुद से पे नहीं करी थी, बल्कि किसी साइबर कैफे से पे करवाई थी, या फिर अगर उनका कोई काउंसलर था तो उसके आ, उसके थ्रू उन्होंने पे करवाई थी, या फिर किसी अदर पर्सन के थ्रू जो है अपनी सिक्योरिटी फीस पे करवाई थी, ठीक है। तो अगर ऐसा केस है तो उनके बारे में यहाँ पर बताया गया। Therefore, all such candidates are informed that they may submit application with their bank account details along with bank passbook or cancelled check, ID and copy of security deposit receipt to this office on any working day till 24 January 2023 at 5 PM. ठीक है। तो इन्होंने ये लिखा है कि अगर आपका कुछ ऐसा केस है कि आपने जो अपनी सिक्योरिटी फीस है वो किसी साइबर कैफे वाले से पे करवाई थी, ठीक है, या फिर किसी अदर मतलब अदर पर्सन से पे करवाई थी, आपने खुद नहीं करी थी, खुद के बैंक अकाउंट से नहीं करी थी, तो उस केस में जो है आपको क्या करना है, आप क्या कर सकते हो, आपको एक एप्लीकेशन वहां पर जमा करनी है। कहां पे करनी है, इनकी जो डिपार्टमेंट में लखनऊ में, ठीक है। तो आपको जो है एक एप्लीकेशन लिखनी है, उसमें लिखना है कि मैंने जो है साइबर कैफे या जहां पे इस बैंक अकाउंट से इस बैंक होल्डर मतलब जिसके भी आपने खाते से सिक्योरिटी फ़ीस जमा करवाई थी उसका नाम वगैरह आप उसमें मेंशन कर देना, उसका बैंक अकाउंट का नंबर मेंशन कर देना कि इस अकाउंट से मेरी फ़ीस डेबिट हुई थी और इस तारीख को हुई थी, ठीक है, जो भी आपकी डिटेल वगैरह होगी, ठीक है। तो ये आपको एप्लीकेशन में ऐड करना होगा और उसके साथ साथ क्या करना होगा, आपको अपनी बैंक अकाउंट की जो डिटेल्स हैं जिसमें आपको अपनी सिक्योरिटी फ़ीस वापस चाहिए उसकी डिटेल आपको उसमें लिखनी है कि मेरा बैंक अकाउंट ये है और मेरा नाम ये है, ठीक है, ये सब डिटेल्स उसमें ऐड कर देना। और उसके साथ साथ आपको आपकी पासबुक की कॉपी या फिर आपका जो चेकबुक होता है, ठीक है, उसकी चेक, कैंसिल चेक की कॉपी जो है वो वहाँ पर आपको उसमें लगा देनी है। मतलब या तो पासबुक की फोटो कॉपी लगा देना, पासबुक का जो फ्रंट पेज होता है जिसमें आपकी सभी डिटेल्स लिखी होती है, आपका आईएफएससी कोड क्या है, बैंक अकाउंट नेम मतलब आपका नाम क्या है, बैंक अकाउंट का नंबर क्या है, ठीक है, ये सब लिखा होता है, ब्रांच कौन सी है। तो या तो पासबुक की कॉपी लगा देना, अदरवाइज एक कैंसिल चेक, मतलब अगर आपके पास चेकबुक है बैंक की, खुद के बैंक अकाउंट की, जिसमें आपको सिक्योरिटी फ़ीस वापस चाहिए, तो उस चेक को कैंसिल कर देना। बेसिकली कैंसिल करने के लिए आपको जो है ऊपर लाइन डालनी होती है उस, और उसका मतलब होता है कैंसिल, ठीक है। तो वरना आप गूगल पे सर्च कर लेना, आपको कैंसिल चेक के जो है फॉर्मेट मिल जाएँगे, तो देख लेना वहाँ से चेक कैंसिल कैसे कैंसिल चेक बनाया जाता है, वो आपको उस एप्लीकेशन के साथ अटैच करना होगा, ठीक है। साथ में लिखा है ID and copy of security deposit receipt to this office, ठीक है। और आईडी, आईडी मतलब आपका आधार कार्ड, उसकी फोटोकॉपी जो है वो अपनी एप्लीकेशन के साथ अटैच करनी है। और साथ में जो सिक्योरिटी फ़ीस आपने डिपॉजिट करी थी उसकी जो फी रिसिप्ट आई थी, जब आपने पे करी होगी तो शायद या तो आपके मेल पे आई होगी या फिर स्क्रीन पर आई होगी जिसको आपने सेव करके रख लिया होगा या डाउनलोड करके रख लिया होगा, तो उसका जो प्रिंट है वो उसके साथ में लगेगा, ठीक है। तो ये चीज करनी है, मतलब पहला एप्लीकेशन लिखनी है, दूसरा आपकी पासबुक के फ्रंट पेज की फोटोकॉपी हो गई या फिर कैंसिल चेक, तीसरा क्या है आपका आईडी मतलब आधार कार्ड लगा देना साथ में, उसकी फोटोकॉपी हो गई। और चौथी चीज क्या है, आपकी जो फी रिसिप्ट है सिक्योरिटी फीस की, उसकी कॉपी वो लग जाएगी उसमें, ठीक है। तो ये चार चीज आपको जमा करनी है। और ये जो ऊपर एड्रेस दे, दे रखा है, ऊपर लिखा हुआ है office of director general medical education and training UP, six floor Jawahar Bhawan Lucknow, ठीक है। तो यहाँ पे जाके आपको जो है ये जमा करना होगा, क्लियर है। तो ऑन एनी वर्किंग डे, तो 24 तारीख तक जो है ये आप यहाँ पर जमा कर सकते हो। Any type of application will not be accepted after the due date and the security amount will be return to the same account from which the security has been paid by the candidate, ठीक है। तो अगर सपोज आप ऐसा नहीं करते हो तो उस केस में भी ऐसा नहीं है कि आपको सिक्योरिटी फीस वापस नहीं मिलेगी, लेकिन होगा क्या कि वो सिक्योरिटी फीस उसी पर्सन के या उसी बंदे के बैंक अकाउंट में आएगी जिसके बैंक अकाउंट से आपने पेमेंट करवाया था, चाहे वो साइबर कैफे वाला हो या फिर वो आपके कोई अंकल हो या फिर वो आपका कोई फ्रेंड हो, तो वो उसके बैंक अकाउंट में आएगा। यानी कि आपको उनसे बार बार पूछना पड़ेगा, या जब ये कोई नोटिस पब्लिश करेंगे कि अब जो है सिक्योरिटी फीस वापस कर दी गई है, तो उस टाइम पे आपको जो है अलर्ट रहना होगा और अपने जिससे भी आपने फीस पे करवाई थी उनसे पता करना होगा कि आप अपना प्लीज एक बार बैंक अकाउंट चेक कर लो, स्टेटमेंट चेक कर लो कि फीस वापस आ गई है नहीं आ गई, तो आपको उनसे वापस लेनी पड़ेगी, ठीक है। तो पहला ऑप्शन तो ये है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर लिखा हुआ है कि आप एप्लीकेशन सबमिट करके और अपनी बैंक अकाउंट की डिटेल जो है वहां पर सबमिट कर दो, ठीक है। तो ऐसा कर सकते हो जो आपको इजी लगे।
अगर आप सपोज़ लखनऊ में रहते हो, कानपुर में रहते हो और अगर आप ऐसा करना चाहते हो तब तो ठीक है, क्योंकि लखनऊ से अगर आप पास में रहते हो तब तो ये सब चीजें करना ठीक है। अदरवाइज अगर आप काफी दूर हो और यहाँ पर भी शायद पता नहीं ऐसा लिखा है नहीं लिखा, और यहाँ पर ये लिखा है कि एप्लीकेशन या document send by any candidate on email और WhatsApp will not be accepted, personal presence of the candidate या गार्जियन is mandatory. ठीक है, तो यहाँ पर लिखा हुआ है एप्लीकेशन जो है वो आपको खुद से जाकर देनी है या फिर आपके कोई भी गार्जियन साथ में लेकर आए। ठीक है, वो एप्लीकेशन को या तो आपका कोई गार्जियन लेकर आए या फिर आप खुद साथ में आए उस एप्लीकेशन को लेकर, तभी वो एप्लीकेशन जो एक्सेप्ट की जाएगी। यानी कि यहाँ पर ना तो आप पोस्ट कर सकते हैं, मतलब जो डाक होती है उसका इस्तेमाल भी नहीं कर सकते, और व्हाट्सएप ईमेल ये सब तो करना ही नहीं है बिल्कुल भी। ठीक है, तो पोस्ट के थ्रू आप नहीं भेज सकते, आपको क्या करना पड़ेगा, खुद से ही वहाँ जाना पड़ेगा। तो अगर आपको लगता है कि आपने किसी अदर पर्सन के बैंक अकाउंट से करवाया है और आप नहीं चाहते कि उनके बैंक अकाउंट में वापस आए, या आपको लगता है कि फ्यूचर में मुझे उनसे मांगने में प्रॉब्लम हो सकती है, ऐसा कुछ भी जो भी हो सकता है रीजन, ठीक है। और अगर आप लखनऊ के पास में ही कहीं पर रहते हो, लखनऊ रहते हो, कानपुर रहते हो या और किसी जगह पे रहते हो जो लखनऊ के पास है, तब तो आप ये चीज कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आप दूर हो, आपके लिए पॉसिबल नहीं है जाना लखनऊ, तो फिर आप जो है उन्हीं पर्सन से पता करना जिन पर, जिस पर्सन से जो है आपने अपनी सिक्योरिटी फीस जिनके बैंक अकाउंट से पे करवाई थी। ठीक है, तो इस चीज का आप अच्छे से ध्यान कर लो। और ये जो नोटिस है ये भी 18 जनवरी को है, और जो आपकी सिक्योरिटी फीस है वो मुझे लगता है कि ये पूरा प्रोसेस जो है कंप्लीट हो जाएगा जब जैसे कि इन्होंने 24 जनवरी लिखा है, ये जब कंप्लीट हो जाएगा तो मुझे लगता है कि उसके 15-20 दिन बाद तक जो है फीस वापस आ जानी चाहिए। तो आप थोड़ा सा अलर्ट रहना, आप, आप आपका अगर खुद का बैंक अकाउंट में तब भी आप अपना चेक करते रहना, और इन केस आपने जिससे फीस पे करवाई थी, चाहे वो साइबर कैफे वाले हैं या फिर कोई और है जिसके अकाउंट से पे हुई थी, तो उनके भी टच में रहना अगले 15-20 दिन में। ठीक है, उनसे बार बार कंफर्म करते रहना कि आप प्लीज बीच बीच में चेक करते रहना अपना बैंक अकाउंट, अगर फीस आती है तो उनको पता लग जाएगा। और हो सकता है कि ये डीजीएमई वाले जो है ये नोटिस भी पब्लिश कर देंगे कि आपकी जो फीस है वो वापस कर दी गई है। ठीक है, लेकिन फिर भी ये कि 15-20 दिन में या फिर एक महीने में कोई भी नोटिस अगर नहीं आता इनकी तरफ से सिक्योरिटी फीस से रिलेटेड, तो फिर आप उनके टच में रहना जिससे भी आपने फीस अपनी पे करवाई थी, या फिर अगर खुद का बैंक अकाउंट है तो वो आप खुद से चेक करते रहना। ठीक है, तो ये आपकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन थी जो मुझे किसी कैंडिडेट ने बोली थी कि इसका नोटिस आया है वेबसाइट पे। ठीक है, तो इस चीज को जो है आप इस तरीके से फॉलो कर सकते हो। तो इन्होंने जो है अगर ये इन्फॉर्मेशन निकाली है तो आप ये सोच के चलो जहाँ तक है एक महीने के अंदर अंदर जो है आपकी सिक्योरिटी फीस वापस कर दी जाएगी। और ऑल इंडिया कोटा की ऑल इंडिया कोटा की जो फीस है वो भी लगभग 30 से 40 दिन के अंदर आ जाएगी अगर किसी ने ऑल इंडिया कोटा से पार्टिसिपेट करा था, एनटीए वाली जो काउंसलिंग हुई थी। ठीक है, मतलब एनटीए नहीं सॉरी एमसीसी वाली जो काउंसलिंग हुई थी। ओके, तो ये आपकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है। अब इसके रिगार्डिंग फ्यूचर में कोई भी नोटिस आता है कि आपकी सिक्योरिटी फीस वापस आ गई है या फिर ऐसा कुछ भी नोटिस आएगा तो आपको जो है मैं इन्फॉर्म कर दूँगा यहीं चैनल पर, आपको मतलब वीडियो के थ्रू इन्फॉर्मेशन दे दूँगा। तो आप अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को जो जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि कोई भी इससे रिलेटेड जब ऑफिशियल नोटिस आएगा तो जब इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, तब वो मैं जो है आप तक पहुंचा दूंगा और उसके बाद जो है आप अपना बैंक अकाउंट चेक कर लेना, जिससे जो है आपको बाद में प्रॉब्लम ना हो। क्लियर है? और एक चीज ये ध्यान रखना कि जिस बैंक अकाउंट से आपने पे करवाई थी उस बैंक अकाउंट को गलती से भी बंद मत करना, ठीक है। अगर आप गलती से भी बैंक अकाउंट को क्लोज कर देते हो फिर आपकी सिक्योरिटी फीस वापस नहीं आएगी, ठीक है। तो वो बैंक अकाउंट जो है वो चलता रहना चाहिए, उसको क्लोज मत करना जब तक आपकी फीस वापस नहीं होती, चाहे वो स्टेट कोटा की फीस हो या फिर ऑल इंडिया कोटा की हो। क्लियर है? तो इस चीज को आप अच्छे से समझ लो। क्लियर है? तो इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। और कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज इसको जरूर लाइक कर देना और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो। Okay, so thank you and have a nice day.